जय हिंद। आज हमारा यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय की आखिरी क्लास है। तो चलिए बिना देर किए हुए हम लोग देखते हैं कि आज की क्लास में हमें पढ़ना क्या है। तो आज की क्लास में हमें सबसे पहले पढ़ना है राष्ट्रवाद की परिभाषा और फिर यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय के कारण और चार महत्वपूर्ण शब्द, एक जालवराइन, जैकोबिन क्लब, मारियान और जर्मेनिया, इनके बारे में मुझे अध्ययन करना है। तो चलिए कि यहाँ पे मैं आपको बताऊं, इससे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ऐसा भैया अगर आप अपने पेपर में लिख के चले आते हैं तो भैया आपको नंबर मिल जाएगा। तो चलिए फटाक से स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर मैं आगे क्लास को जारी रखता हूं। चलिए तो शुरू किया जाए। सबसे पहला शब्द आता है इसमें राष्ट्रवाद, इंग्लिश में बोलते हैं nationalism. तो राष्ट्रवाद क्या है? राष्ट्रवाद एक ऐसी सांस्कृतिक और आध्यात्मिक भावना है, याद रखिएगा, जो लोगों को एकता के सूत्र में बांधती है और उन्हें अपने देश से प्रेम करना सिखाती है। मतलब समझ रहे हैं ना कि जैसे हमारे यहाँ पे भैया कि भले हम आपस में कितना भी लड़ाई कर रहे हों, लेकिन जहां देशभक्ति की बात आती है वहां सब मिलके खड़े हो जाते हैं। यही होता है राष्ट्रवाद। हमारे यहाँ पे कितनी भी पार्टियां हो आपस में लड़ रही हैं, जैसे ही देश की बात आती है कोई दूसरा देश हमारे बारे में बोलता है तो विपक्षी पार्टी भी उसका विरोध करने लगती है कि भैया आप हमारे देश के बारे में क्यों बोलते हैं। ऐसा होना चाहिए, लेकिन दुर्भाग्यवश हमारे देश में ऐसी कमी है, क्योंकि हमारे नेता अनपढ़ आदि जो भी लोग हैं वो हमारे देश को पीछे ले जाने में लगे हुए हैं। तो उनको किसी एक पार्टी का विरोध करना है, उस पार्टी का विरोध करने के लिए चाहे उन्हें देश का ही विरोध क्यों ना करना पड़े, दंगे फसाद ही क्यों ना करवाने पड़े, ठीक है ना। तो यहाँ पे राष्ट्रवाद का मतलब समझिएगा आप लोग कि राष्ट्रवाद एक ऐसी सांस्कृतिक तथा आध्यात्मिक भावना है जो लोगों को एकता के सूत्र में बांधती है और उन्हें अपने देश से प्रेम करना सिखाती है। अर्थात हम लोग कितने भी मटे हुए हों, कितनी भी जातियां हों हमारी, कितने भी धर्म हो, लेकिन जैसे हमें बोलना होता है भारत माता की जय, तुरंत सबके मुंह से आवाज आनी चाहिए जय, चाहे आप किसी भी जाति किसी धर्म को मानते हो, ठीक है ना। ये बात को याद रखिएगा। चलिए, तो यहाँ पे राष्ट्रवाद की परिभाषा हो गई, इतना आप लिख देंगे तब भी आप लोग नंबर पा जाएंगे। इसकी शुरुआत कैसे हुई थी? राष्ट्रवाद की सबसे पहली झलक हमको कहाँ देखने को मिलती है? फ्रांसीसी क्रांति से। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में तुरंत बताइएगा कि फ्रांसीसी क्रांति शुरू कब हुई थी। देख क्या रहे हैं, फट से बताइए फिर आगे बढ़िए, ठीक है ना। चलिए, बाद में इटली और जर्मनी का एकीकरण में इसकी झलक मिलती है। तो हम लोगों ने पढ़ा भी पीछे, पिछली आप क्लासेज नहीं देखे हैं तो देख लीजिए, चार क्लासेज हमारी हो चुकी हैं इस पर, देख लीजिएगा, अच्छे से चीजों को आप क्लियर करके समझ जाएंगे, ठीक है ना। तो क्या हुआ कि फ्रांसीसी क्रांति के बाद इटली और जर्मनी के एकीकरण में इसकी झलक मिलती है। तो कमेंट बॉक्स में जरा मुझे ये भी बता दीजिएगा कि इटली के एकीकरण का जनक किसे मानते हैं, जर्मनी के एकीकरण का जनक किसे मानते हैं, और इनका एकीकरण पूरा कब हुआ था, और इनके राजा कौन-कौन बने थे, ठीक है ना, ये बात मुझे आप लोग बताइएगा। चलिए, तो इटली और जर्मनी के एकीकरण में राष्ट्रवाद की झलक दिखाई देती है, कैसे, इन सब बातों से अभी हम एक एक करके समझेंगे, ठीक है। तो ये आपकी कहानी हो गई, राष्ट्रवाद क्या है, शुरुआत कहाँ से हुई, ये भी बात हो गई, ये सब कहानियां आपको देखने को मिल गई हैं, ठीक है ना, याद रखिएगा। अब यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय के कारण आते हैं कि यूरोप में राष्ट्रवाद कैसे पनपा, कैसे आगे बढ़ा, ध्यान दीजिएगा। तो सवाल ये उठा, यूरोप में ही क्यों ऐसी चर्चा करी गई, क्योंकि इनकी शुरुआत यूरोप से ही होती दिख रही थी हमें। ध्यान दीजिएगा, यूरोप के अधिकांश देशों में ऐसी भावनाएं पनपने लगी थी जिसमें लोग अपने आप को एकत्रित करने लगे थे और अपने ऊपर बाहर की ताकतों के प्रभुत्व को समाप्त करने के लिए लड़ाई करना शुरू कर चुके थे, विद्रोह करना शुरू कर चुके थे। इसीलिए हम लोग यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय को पढ़ते हैं, ठीक है, ये बात को ध्यान में रखिएगा। इसके बाद आता है भारत में राष्ट्रवाद। भारत में भी तो राष्ट्रवाद का उदय हुआ, कैसे? क्योंकि भारत में जब अंग्रेज लोग राज्य करते थे तो उसके विरोध में हमारे देश के लोगों ने एक होना प्रारंभ किया और अंत में हमने एक होकर उनको भगा दिया। तो भारत में भी राष्ट्रवाद का उदय पढ़ना है, अगला चैप्टर वही है हमारा, भारत में राष्ट्रवाद, ठीक है ना, याद रखिएगा। लेकिन शुरुआत यूरोप से हुई थी, इसलिए इसको पहले पढ़ा जा रहा है, याद रखेंगे आप लोग। तो यहाँ पे क्या हुआ, यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय के कारण क्या थे कि चूंकि यूरोप में क्या था, पहले निरंकुश शासन था, जो राजा लोग थे वो जनता को दबा कर रखते थे, जनता को कोई नियम कानून बनाने में समर्थन नहीं पूछा जाता था, मतलब आप चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं, ये सब बातें नहीं पूछी जाती थी, याद रखिए। परंतु जब फ्रांसीसी क्रांति के बाद नेपोलियन वहां की सत्ता में आया तो उसने लोकतंत्र को समाप्त तो किया, लेकिन एक नई विचारधारा का उसने प्रवाह किया, राष्ट्रवाद। हमें जीना है तो एक देश के लिए जीना है, हमें सबके ऊपर अधिकार करके जीना है, हमें अलग से रहना है, ठीक है ना, ये सब भावनाएं पनपी उसके बाद लोगों के अंदर। तो यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय की शुरुआत फ्रांसीसी क्रांति से ही होती है, जब नेपोलियन का काल आता है तब। फिर जब 1815 के वाटरलू के युद्ध में नेपोलियन को हरा दिया जाता है, तो फिर वहां पर रूढ़िवादी ताकतें फिर से हावी होने लगती हैं और वो फिर से निरंकुश शासन की ओर ले जाना चाहती हैं लोगों को। लेकिन मैंने कहा था ना, जब अंगूर के हाथ लंगूर, सॉरी, लंगूर के हाथ अंगूर लग जाता है तो फिर वो उसे छोड़ना नहीं चाहता है। वही हाल वहां की जनता के साथ भी हुआ, वही हाल वहां की जनता के साथ भी हुआ कि उन लोगों के अंदर लोकतंत्र की ललक जग गई थी, इसीलिए लोग फिर से पुरानी विचारधारा में नहीं जाना चाहते थे, दब कर नहीं रहना चाहते थे। यही कारण है कि उन्होंने अपने क्षेत्र के लोगों को एकत्रित करके इन राजाओं के, निरंकुश राजाओं के विरोध में विद्रोह करने का निर्णय लिया, जिससे शुरू होता है यूरोप में राष्ट्रवाद, ठीक है ना। तो यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय में सबसे बड़ा योगदान भैया इसी मध्यम वर्ग का था, क्योंकि सबसे दिक्कत इन्हीं को थी। मध्यम वर्ग था क्या, बताया था ना मैंने आपको, मध्यम वर्ग या बुर्जुआ वर्ग, ठीक है। हुआ क्या, कि जब 18वीं शताब्दी चल रही थी तो वहां तक यूरोप में दो ही वर्ग था, एक वो कुलीन वर्ग या सामंत वर्ग जो राज करता था, और दूसरा कृषक वर्ग जो बेचारा खेती करता था, हमेशा दबे हुए अवस्था में रहता था। परंतु जब यूरोप में औद्योगिकरण की शुरुआत हुई, औद्योगिकरण की शुरुआत मतलब नए नए उद्योग लगे, सारी चीजों को मशीनों से बनाया जाने लगा, तो वहां पर उद्योगपति आए ना भैया, जो उद्योग बनाएंगे, अपना फैक्ट्री बनाएंगे, वो उद्योगपति कहलाएंगे, उसमें काम करने वाले लोग श्रमिक कहलाएंगे, और जो टीचर आदि का पेशा करने वाले लोग थे वो लोग आपका अध्यापक कहलाएंगे, सेवा क्षेत्र में आएंगे, व्यापारी लोग थे सामानों को इधर उधर ले जाने वाले। तो ऐसे ही लोगों के वर्ग को मध्यम वर्ग या बुर्जुआ वर्ग कहा गया था। इनको मध्यम वर्ग क्यों कहा गया? क्योंकि इनके पास पैसा था, इनके पास पैसा था, परंतु वो इज्जत नहीं मिल रही थी जो मिलनी चाहिए थी। तो सबसे ज्यादा दिक्कत इन्हीं लोग को थी। इसीलिए इन लोगों ने कहा भैया कि हमें अपने देश के लोगों को एकत्र करना होगा और इन कुलीन वर्ग और सामंत वर्ग के लोगों से छुटकारा दिलाना होगा। अब इन लोगों को हम एकत्र कैसे करें? इसके लिए हमें इनके अंदर राष्ट्रवाद की भावना जगानी होगी। भैया हमारा राष्ट्र है, हम कानून बनाएंगे, हम नियम बनाएंगे, ठीक है ना, याद रखिएगा। तो मेरी बात को आपने सुना, और क्या लिखेंगे आप लोग? लिखेंगे कैसे? क्योंकि 18वीं शताब्दी तक, 18वीं शताब्दी तक यूरोप में दो ही वर्ग था। कितना वर्ग था? दो वर्ग था। पहला कुलीन वर्ग जो कि राज करता था, दूसरा कृषक वर्ग। परंतु मैं जो लिखना है वो बोल रहा हूं, अब इसको लिखते जाइएगा आप, वीडियो को रोक कर या धीरे करके। परंतु जब औद्योगिकरण की शुरुआत हुई तो एक नए वर्ग, मध्यम वर्ग का उदय हुआ, जो कि उद्योगपतियों, व्यापारियों और सेवा क्षेत्र के लोगों से मिलकर बना था। इन लोगों ने अपने आप को समानता प्राप्त करने के लिए राष्ट्रवाद का सहारा लिया, राष्ट्रीय एकता का सहारा लिया, जिससे यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय को मदद मिली। ठीक है ना, ये बात को ध्यान में रखिएगा। ये कहानी हो गई। अब दूसरे पॉइंट पे आते हैं हम लोग, संस्कृति की भूमिका। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट था। इस पर आपको एक सवाल 2022 में सीधा सीधा देखने को मिल जाता है, अलग से ही पूछा गया था कि यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय में संस्कृत की क्या भूमिका थी, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। ठीक है, तो चूंकि यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय में संस्कृत की महत्वपूर्ण भूमिका रही, ऐसे लिखेंगे आप लोग, महत्वपूर्ण भूमिका रही। यूरोपीय कवियों ने, यूरोपीय कवियों ने वहां की संस्कृति को अपने काव्यों, कलाओं, लोकगीतों, नृत्यों के द्वारा प्रदर्शित करना शुरू किया, जिससे वहां की जनता के भीतर राष्ट्रवाद की भावना पनपने लगी। संस्कृति क्या होता है भैया? संस्कृति एक समूह के जीवन जीने का तरीका, वो जिस तरीके से जीवन जी रहा है, जो जो मान्यताओं को मानता है, उसी मान्यता को संस्कृति कहते हैं, याद रखिएगा। तो वहां पे जो कवि लोग थे उसको कविताओं के माध्यम से लिखना प्रारंभ किए भैया कि हमें ऐसा होना चाहिए, हमें ऐसा होना चाहिए, हमें ऐसा होना चाहिए, हमारे साथ ऐसा होना चाहिए, हमारी संस्कृति ये कहती है, लेकिन हम इन लोग के चक्कर में दबे पड़े हुए हैं, याद रखिएगा। तो इन लोगों ने अपनी कविताओं, काव्य कलाओं, लोकगीतों, नृत्यों की सहायता से राष्ट्रवाद की भावना को प्रदर्शित करना शुरू किया, जिससे यूरोप के लोगों में राष्ट्रवाद की भावना पनपने लगी। ठीक है, इस प्रकार संस्कृति ने राष्ट्रवाद के उदय में महत्वपूर्ण योगदान दिया। इसके तीन उदाहरण निम्न प्रकार हैं। पहला, एक फ्रांसीसी चित्रकार फ्रेडरिक का यूटोपिया। फ्रांसीसी चित्रकार फ्रेडरिक का यूटोपिया। यूटोपिया मतलब कल्पना आदर्श, वास्तविकता नहीं थी, बस इसने एक कल्पना आदर्श दिया। क्या दिया भैया? कल्पना आदर्श दिया। इसने क्या किया? इसने चार चित्रों की एक श्रृंखला प्रस्तुत की। कितने चित्रों की? चार चित्रों की एक श्रृंखला प्रस्तुत की। उस चित्र में दिखाया क्या गया कि सभी वर्ग के महिला और पुरुष, सभी वर्ग के महिला और पुरुष स्वतंत्रता की प्रतिमा का वंदन हाथ में मशाल और घोषणा पत्र लेकर कर रहे थे। क्या लेकर कर रहे थे भैया? हाथ में मशाल और घोषणा पत्र लेकर स्वतंत्रता की प्रतिमा का वंदन कर रहे थे कि भैया हमें स्वतंत्रता चाहिए, हम आपके अंडर में नहीं रहना चाहते हैं। ठीक है ना, याद रखिएगा, हम जो अभी तक बंटे हुए हैं, हमें बंट कर नहीं, हमें एक साथ रहना है, हमें एक साथ रहना है। तो इस चित्र में ऐसा बताया गया था। तो आप क्या लिखेंगे इसमें? इसको पहले हेडिंग के रूप में लिखिएगा, फिर लिखेंगे कि यह एक फ्रांसीसी चित्रकार था जिसने एक चार चित्रों की श्रृंखला प्रस्तुत करी जिसे यूटोपिया नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया? यूटोपिया नाम दिया गया, जिसमें सभी उम्र के पुरुष, महिला, बच्चे आदि हाथ में मशाल और घोषणा पत्र लेकर स्वतंत्रता की प्रतिमा का वंदन कर रहे थे और ये कह रहे थे कि हम लोग जो अभी तक समूहों में बटे हुए हैं, हमें बंटना नहीं है, हमें राष्ट्रीय रूप से एक होना है। ठीक है ना। तो ये राष्ट्रवाद की भावना का था कि नहीं मामला, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप लोग। दूसरा हेडिंग लिखिएगा, फ्रिट्ज का स्वतंत्रता वृक्ष का रोपण। ऐसा नहीं था कोई पेड़ लगा दिए कहे स्वतंत्रता का वृक्ष ना, इन्होंने भी एक चित्र बनाया। ये एक जर्मन चित्रकार थे और इन्होंने एक चित्र बनाया। चित्र में क्या किया, चारों ओर से पुरुषों और महिलाओं को खड़ा कर दिया और उनके चित्र में एक चीज दिखाया गया था कि फ्रांसीसी सैनिकों का दमनकारी रूप, क्योंकि फ्रांस में क्या चल रहा था उस समय, फ्रांस में निरंकुश शासन चल रहा था कि नहीं चल रहा था। राजा लोग अपनी कुलीन वर्ग अपनी मनमानी कर रहा था, कृषकों पर कर लगाया जा रहा था, कृषक कर्ज के बोझ तले दबा हुआ था। तो उस चित्र में इन्होंने ऐसा ही दिखाने का प्रयास किया था।
जर्मनी में भी इन्होंने ऐसा करने का प्रयास किया था, ध्यान दीजिएगा। उसमें दिखाया किसकी बात को गया था? फ्रांस की बात को, ध्यान दीजिए, ये थे जर्मनी के, ठीक। तो क्या हुआ इस चित्र में इन्होंने दिखाया क्या कि एक जनता थी, चारों ओर लोग उसके खड़े थे और बीच में एक पेड़ लगा था, उस पेड़ को स्वतंत्रता का वृक्ष कहा गया था और उस पर व्यंग स्वरूप लिखा गया था कि हमसे आजादी और समानता ले लो, यही मानवता का आदर्श रूप है। ये पॉइंट है, जैसा लिखा मैंने वैसा ही लिखा, मैंने अपने मन से नहीं बोला, ये उस पर लिखा था पेड़ पर। और उस चित्र में ये भी बात दिखाई गई थी कि जो फ्रांसीसी सेना थी वो एक किसान की गाड़ी को पलट देती है, कुछ युवा महिलाओं को परेशान करती है, याद रखिएगा, और किसान को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया जाता है, ऐसा भी इसके चित्र में दिखाया गया था। तो आप इन बातों को भी इसमें जोड़ सकते हैं, तो दो तीन लाइन बढ़ जाएगा। जोड़िएगा कब? जब ये सवाल अलग से पूछा जाएगा तब, ठीक है ना, याद रखिए। तीसरा क्या था? डेलाक्रोवा। ये डेलाक्रोवा अपया का मात्रा है, एक फ्रांसीसी चित्रकार था और इसने एक चित्र क्या बनाया? The massacre at Chios, the massacre at Chios. ये कियोस एक द्वीप था जिस द्वीप पर तुर्कों के द्वारा, तुर्कों के द्वारा बीस हजार यूनानियों की हत्या का प्रदर्शन इस चित्र में किया गया था। और इस चित्र में महिलाओं और बच्चों के दुखों का वर्णन भी किया गया था। और इसमें दिखाया गया भैया कि अगर हम राष्ट्रीय रूप से एक नहीं हुए तो बाद में हमारा भी हश्र ऐसा ही होगा। इसका मतलब इसने भी लोगों के अंदर एक भावना जागृत कर दी। जैसे हमारे यहाँ कुछ देशभक्ति गाने आते कि नहीं आते हैं, जैसे उसको सुनते हैं रोम रोम फूट पड़ता है एकदम, आज के बाद भैया राष्ट्रवाद की बात करेंगे हम लोग, होता है कि नहीं होता है? आप लोग कुछ चित्र देख गए, कहीं पे देखते हैं लोगों को मारा पीटा जा रहा है तो आपका खून खौलने लगता है। जैसे बांग्लादेश में हिंदुओं पे अत्याचार हो रहा है तो आपका खून खौलने लगता है कि हम बांग्लादेश को ये कर दें वो कर दें। क्यों? क्योंकि हिंदू को मारा जा रहा है, हम हिंदू राष्ट्र के हैं, अर्थात आपके अंदर एक राष्ट्रवादी भावना आ गई। हुआ कि नहीं? तो ये जो चित्र थे इन लोगों ने राष्ट्रवाद की भावना को उदय करने में महत्वपूर्ण सहायता प्रदान करी थी। ये बात को दिमाग में बैठा लीजिएगा, ठीक है ना। तो ये इनकी कहानी थी, ठीक है। तो ऐसा हो गया आपका संस्कृति की भूमिका। मैंने इतना बोला, अगर आप लिखेंगे ना इसको तो एक पेज कम से कम हो जाएगा। और मेरी बात को अच्छे से सुनिएगा और फिर लिखिएगा दोबारा रिपीट करके, ठीक है। कान लगाकर ध्यान से सुना करिए, बीच में अगर कोई भी बात आप ध्यान देंगे ना तो आपको ये घुसेगा नहीं, दिमाग से निकल जाएगा, क्योंकि हिस्ट्री ऐसी चीज है, जब तक आप इसको समय नहीं दोगे ना ये आपको समय नहीं देने वाली है, ठीक है ना। ध्यान दीजिएगा आप लोग। तीसरा, इसमें भाषा की भूमिका ने भी राष्ट्रवाद के उदय में एक महत्वपूर्ण भूमिका उत्पन्न की, अदा की। कैसे? जैसे एक पोलैंड नामक देश था, वियना संधि के बाद इस पोलैंड नामक देश को रूस के कब्जे में दे दिया गया। कहां दे दिया गया भैया? रूस के कब्जे में। तो रूस ने क्या किया, यहां पर रूसी भाषा को अप्लाई करना शुरू कर दिया कि आज से आप लोग को रूस ही बोलना है, आपको अपनी भाषा नहीं बोलनी है। पोलैंड की जो भाषा थी ना वो पोलिश थी। क्या थी भैया? पोलिश। ठीक है, तो वहां के लोग पोलिश भाषा बोलते थे, उनके ऊपर रूसी भाषा लादी जाने लगी। तो अतः वहां पर विद्रोहियों ने क्या किया कि हम एक ऐसा समूह बनाएंगे जो केवल पोलिश भाषा बोलेगा, और उनको दबाने के लिए रूसी सेना ने कठोरतापूर्वक दंड दिया, उनको मारा पीटा, जेल में बंद कर दिया। परंतु फिर भी वहां पर पोलिश भाषा रूसी भाषा के विरोध में विद्रोह मानी जाने लगी। क्या मानी जाने लगी? विद्रोह। अर्थात वहां पर कोई पोलिश भाषा बोलता तो ऐसा माना जाता कि वो रूस का विद्रोह कर रहा है। तो इसी का प्रयोग करके वहां के नेताओं ने इसे राष्ट्रवाद की भावना का नाम दे दिया। भैया कि अगर हम पोलैंड वाली भाषा बोलते हैं, पोलिश भाषा बोलते हैं, तो हम पोलैंड राष्ट्र के लोग हैं, अर्थात हमें राष्ट्रीय रूप से एक होना है तो हमें कौन सी भाषा बोलनी होगी? पोलिश भाषा बोलनी होगी। अर्थात इस भाषा ने भी वहां पर किसके उदय में सहायता प्रदान करी? राष्ट्रवाद के उदय में। राष्ट्रवाद मैंने क्या कहा भैया कि लोगों को एक साथ बांध कर रखना। तो पोलिश भाषा, हम आज से पोलिश भाषा बोलेंगे, जैसे हमारे पूरे इंडिया में लागू हो जाए कि आज से हम हिंदी भाषा बोलेंगे। चीन में जानते हैं आप लोग, चीनी मंदारिन, सबको वही बोलना है, कोई और दूसरी भाषा नहीं बोलता है। तो वो राष्ट्रवादी रूप से एक हो गए नहीं हो गए हैं? हमारे यहाँ भैया, हम यहाँ कुछ और बोल रहे हैं, दक्षिण भारत में कुछ और बोल रहे हैं, पूर्वोत्तर भारत में कुछ और बोल रहे हैं। याद रखिएगा, हमारी हिंदी दक्षिण भारत में जानते ही नहीं है लोग। सोचिए, अगर पूरा देश एक ही जैसी भाषा बोलता तो कितना बढ़िया होता, हम लोग भी राष्ट्रवादी रूप से एक रहते, सबकी भाषा को समझते, लेकिन ऐसा नहीं है, याद रखिएगा। तो वही कहानी इसमें है कि भाषा ने भी राष्ट्रवाद के उदय में भूमिका अदा करी थी, याद रखिए। तो इस बात को इसमें लिख सकते हैं कि एक देश था पोलैंड, जिस पर वियना संधि के बाद रूस का क्या बोलते हैं आधिपत्य दे दिया गया। जो रूस ने वहां पर रूसी भाषा को अप्लाई करना शुरू कर दिया, परंतु वहां के विद्रोहियों ने पोलिश भाषा को अपने राष्ट्रवाद का हथियार बना लिया और रूस के विरोध में विद्रोह करना शुरू कर दिया। इस प्रकार पोलिश भाषा ने भी राष्ट्रवाद के उदय में भूमिका अदा करी। इसी प्रकार अन्य क्षेत्रों की भाषाएं, जैसे इटली में आपका इटली वाली, जर्मनी में आपका जर्मनी वाली, फ्रांस में आपका फ्रांस वाली, ठीक है ना, ऐसी भाषाओं ने राष्ट्रवाद की भूमिका में क्या बोलते हैं, राष्ट्रवाद के उदय में अपनी भूमिका अदा करी थी। ठीक है, अगला आता है आपका जन विद्रोह में वृद्धि। सीधी सी बात है, जब आपका 19वीं शताब्दी शुरू हुई, धीरे धीरे आगे बढ़ने लगी, तो यूरोप में जनसंख्या भी बढ़ने लगी, परंतु यूरोप में औद्योगिक क्रांति भी आ चुकी थी, अधिकांश काम मशीनों से होने लगे थे, जनता बेरोजगार होने लगी थी, कृषक वर्ग पर जुल्म ढाने जाने लगे थे, उनके ऊपर ज्यादा कर लगाए जाने लगे थे। इसका मतलब बेचारे वो दबते जा रहे थे। जाहिर सी बात है, भूखा नंगा आदमी क्या करेगा, विद्रोह ही करेगा। बेरोजगार आदमी क्या करेगा, विद्रोह ही करेगा। इसीलिए वहां पर विद्रोह बढ़ता गया और विद्रोह बढ़ते बढ़ते वहां लोगों ने इसे एक राष्ट्रवादी विचारधारा का नाम दे दिया। इस प्रकार जन विद्रोह ने भी राष्ट्रवाद के उदय में भूमिका अदा की। तो ऐसे आप लिख सकते हैं कि 19वीं शताब्दी में जब यूरोप में जनसंख्या बढ़ने लगी, ध्यान दीजिएगा, जब यूरोप में जनसंख्या बढ़ने लगी तो वहां पर गरीबी और बेरोजगारी बढ़ने लगी, गरीबी और बेरोजगारी बढ़ने लगी, जिससे वहां लोगों ने विद्रोह करना शुरू कर दिया। और विद्रोह के लिए किसको हथियार बनाया गया? राष्ट्रवाद को हथियार बनाया गया। इतना लिख दीजिएगा। यूनान का स्वतंत्रता संग्राम, यूनान के स्वतंत्रता संग्राम ने भी यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी। ठीक है, यूनान का स्वतंत्रता संग्राम जो था 1831 में यूनानी लोगों के द्वारा तुर्कों के विरुद्ध किया गया था। यहां देख रहे हैं आप लोग, देखिए तुर्कों के द्वारा 20,000 यूनानियों की हत्या करी गई थी, वो इसी से संबंधित था। ठीक है ना, तुर्क, तुर्क लोग ऑटोमन साम्राज्य से आते थे और तुर्क पे राज्य करते थे। इन्होंने चौदह सौ तिरपन ईस्वी में कुस्तुनतुनिया, नाम है कुस्तुनतुनिया, कुस्तुनतुनिया पर अधिकार कर लिया था। यह तुर्की का एक स्थान है जिसे आज के समय टर्की भी कहा जाता है, याद रखिएगा। कुस्तुनतुनिया पर चौदह सौ तिरपन में इन्होंने अधिकार कर लिया था। तब से ये लोग उस एरिया में राज्य करते थे और वहीं पर जो आपका ग्रीस था, यूनान जिसे कहा जाता था, वहां पर भी ये लोग अपना आधिपत्य जमा लिए थे और वहां की जनता पर बर्बरता पूर्वक शासन करते थे। उसी चित्र का प्रदर्शन यहाँ पे हुआ था जो आपने देखा पीछे संस्कृत की भूमिका वाले में, याद रखिएगा। तो वहां के लोगों ने इनके खिलाफ विद्रोह करना शुरू कर दिया और वहां पर 1831 में स्वतंत्रता संग्राम शुरू हो गया और आगे बढ़ते बढ़ते अन्य यूरोपीय देशों की मदद से 1832 में कुस्तुनतुनिया, देखिए गलती मैंने लिख दी यहाँ पे, कुस्तुनतुनिया इस तरह से है। तो कुस्तुनतुनिया की एक संधि होती है जहां से ग्रीस अथवा यूनान को स्वतंत्र कर दिया जाता है और इस पर से ऑटोमन साम्राज्य का आधिपत्य समाप्त हो जाता है। किसका आधिपत्य भैया? ऑटोमन साम्राज्य का आधिपत्य समाप्त हो जाता है। ठीक है ना। इस संधि को करवाने में महत्वपूर्ण योगदान था यूरोपीय महाशक्तियों जैसे रसिया, ब्रिटेन और फ्रांस का, क्योंकि ये लोग उस समय महाशक्ति थे। तो इन लोगों ने ही वहां पर मिलकर विद्रोह को शुरू कराया था और संधि में भाग लिया था और यूनान को स्वतंत्र करवाया था, ठीक है ना, याद रखिए। तो इस प्रकार से इस स्वतंत्रता संग्राम से जब यूनान के लोग स्वतंत्र हो गए तो अन्य राज्यों के लोगों ने भी सोचा कि जब ये लोग स्वतंत्र हो सकते हैं तो हम लोग क्यों नहीं, अतः हम लोग भी विद्रोह करेंगे और हम लोग भी स्वतंत्रता प्राप्त करेंगे, ठीक है। तो इन लोगों ने भी अपना विद्रोह शुरू कर दिया। इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि अन्य देशों में राष्ट्रवाद का उदय करने में यूनान के स्वतंत्रता संग्राम ने सहायता प्रदान करी। जैसे मान लीजिए क्या हुआ कि आपका घर है, आपके घर में आपके पिताजी हैं, उन्हीं चलती है, सब लोग उनसे डरते हैं, सब लोग उनसे डरते हैं, कोई उनकी बात का उत्तर नहीं देता है। लेकिन आज उनके सबसे बड़े लड़के ने उनको जवाब दे दिया, तो जाहिर सी बात है उस घर में अब विद्रोह पनपने लगेगा। अगर आज एक ने जवाब दिया है तो कल दूसरा जवाब देगा, परसों तीसरा जवाब देगा। वही कहानी यहाँ पे थी कि अगर एक जगह स्वतंत्रता संग्राम हो गया तो सब लोगों ने सोचा अगर ये कर सकते हैं तो मैं क्यों नहीं, तो यहाँ भी राष्ट्रवाद के उदय में सहायता प्रदान मिली। क्रांतिकारियों का उदय आप तो जानते ही हैं, 1830 के बाद बहुत सारे क्रांतिकारियों का उदय हुआ, जैसे ज्यूसेप मैस्तिनी, गैरीबाल्डी, कावूर, ठीक है ना, ऑटो वॉन बिस्मार्क, आपका मैं कह सकता हूं कि भैया वो काइजर विलियम प्रथम, और फिर आपका जो इसमें था कौन सा था भैया, हम्म, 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 उसका नाम नहीं याद आ रहा है जी, कौन था, चलिए आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में, आप लोग बताइएगा कि इटली के एकीकरण में राजा किसको घोषित किया गया था। इटली विलियम प्रथम ही था क्या, शायद याद नहीं आ रहा है मुझे, आप लोग बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है ना, मुझे नाम नहीं याद आ रहा है अभी। तो इन लोगों को आप बोल सकते हैं कि इन लोगों ने क्रांतिकारी माध्यम से अपने राष्ट्र को एकीकृत करने का प्रण लिया और वहां पर उनके अंदर राष्ट्रवाद की भावना का उदय किया और वहां की जनता को अपने साथ मिला लिया। कैसे? अगर आप किसी को अपने साथ मिलाना चाहते हैं तो पहले वहां की जनता को मिलाइए, उनके अंदर एक राष्ट्र की भावना का उदय कीजिए, उनके अंदर बताइए भैया अगर हम लोग मिल के रहेंगे ना तो हम लोग सर क्या बोलते हैं, हम लोग मिल के अगर रहेंगे तो हम लोग एक साथ रह लेंगे और जीवन आसानी से जी लेंगे, नहीं तो कोई दूसरा हमारे ऊपर राज करके हमें परेशान करता रहेगा, ठीक है ना। ये बात को ध्यान में रखिएगा। तो आप ऐसे उसमें क्रांतिकारियों के उदय में लिख दीजिएगा कि 1830 के दशक के बाद यूरोप में महत्वपूर्ण क्रांतिकारियों जैसे Mazzini, Garibaldi, Cavour, Otto von Bismarck आदि का उदय हुआ, जो लोग राष्ट्रवादी एकता के माध्यम से अपने राष्ट्रों का एकीकरण करने में सफल हुए। तो ये हो गया भैया यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय की कहानी स्वाहा, ठीक है ना। तो अगर आपको इतना लिखना है तो आप ये चीज लिख देंगे तब भी नंबर मिल जाएगा, और मैंने जो बोला उसको एक एक दो दो लाइन हेडिंग के अंदर बढ़ा देंगे तो थोड़ा और फायदा रहेगा, ठीक है। तो एक बार मेरी बात को दोबारा रिपीट करके सुन लीजिएगा अगर ना समझ में आया हो तो, और उसके बाद फिर इसके आंसर को लिखने का प्रयास करिएगा। हेडिंग डालिएगा, जो मैंने बोला एक दो लाइन उसमें से मेन छांट के लिखिएगा, इसको मैंने बोला छांट कर लिखिएगा, इसको मैंने बोला, इसको मैंने बोला, इसको, और ये एक सवाल अलग से आपका पूरा का पूरा बन चुका है। मैंने पूरा एकदम विस्तार पूर्वक समझाया कि संस्कृत की भूमिका कैसे रही थी, वहां के लोगों ने, सॉरी वहां के जो कवि थे उन लोगों ने काव्य कलाओं, उसके बाद कविताओं, लोक नृत्यों, गीतों के माध्यम से राष्ट्रवाद की भावना को विकसित करना शुरू किया, ठीक है। और वहां पे चित्रकारों ने भी अपनी संस्कृति को प्रदर्शित करके वहां पर राष्ट्रवाद के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करी, जिसमें से तीन महत्वपूर्ण चित्र दिखाए गए थे और यहाँ पर आपको वहां की कमियों को दिखाया गया था और बताया गया था कि अगर हम लोग जीना चाहते हैं चैन से तो हमें राष्ट्रवाद की भावना को उत्पन्न करना होगा, हमें मिलकर एक साथ रहना होगा। राष्ट्रवाद की भावना क्या है? जो लोगों को एकता के सूत्र में बांधती है। भारत माता की जय, सब मिल जाएंगे भैया, भारत माता की जय जय, चाहे जौन से पार्टी के हों, ठीक है ना, याद रखिए। क्यों? क्योंकि राष्ट्रवाद है। अब आते हैं दो महत्वपूर्ण शब्द, एक मारियान और एक जर्मेनिया। ये पूछा जाता है आपके पेपर में, मारियान और जर्मेनिया कौन थे? तो वास्तव में ये कोई आदमी या कोई औरत नहीं थे। वहां पे जब क्रांति का दौर चल रहा था यूरोप में, तो वहीं पर फ्रांस के आविष्कारकों ने एक काल्पनिक महिला का चित्र बनाया, प्रतिमा बनाई उसकी, और उसको नाम दिया मारियान। क्या नाम दिया भैया? मारियान। तो यह फ्रांस की क्रांति से संबंधित एक काल्पनिक महिला का चित्र था, काल्पनिक महिला का चित्र था जो जन राष्ट्र के विचार को प्रस्तुत करता था, जो जन राष्ट्र के विचार को प्रस्तुत करता था, और इसका प्रतीक था लाल टोपी, तिरंगा और कलगी। इसी को हर चौराहे पर, हर क्षेत्र में बनाकर फ्रांस में राष्ट्रवाद की भूमिका को बढ़ावा दिया जा रहा था, याद रखिएगा। तो ये मारियान कोई वास्तविक महिला नहीं थी, काल्पनिक महिला थी जो जन राष्ट्र के विचार को प्रस्तुत करती थी। बस इतना ही आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। तो यही आपको लिखना होगा, एक या दो नंबर में आएगा, जो मैंने बोला उसी को लिख दीजिएगा। ऐसे ही जर्मेनिया, ये जर्मनी में एक काल्पनिक महिला का चित्र था, जर्मनी में एक काल्पनिक महिला का चित्र था जिसके सिर पर बलूत पेड़ के पत्तों का मुकुट लगा हुआ था, बलूत पेड़ के पत्तों का मुकुट लगा हुआ था, क्योंकि भैया जो बलूत नामक पेड़ था वो जर्मनी में वीरता का प्रतीक था। इसका मतलब है इस चित्र के ऊपर बलूत का वृक्ष का मुकुट लगा हुआ है, अर्थात ये वीर महिला है। और उसके हाथ में एक तलवार भी था, उस तलवार पर लिखा था कि यह तलवार जर्मन राइन की रक्षा करती है। राइन नदी है जो जर्मनी में बहती है और जर्मनी राइन नदी के आसपास ही है। इसका मतलब उसने कहा कि यह तलवार जर्मन राइन की रक्षा करती है, मतलब यह जर्मनी की रक्षा करती है। तो ये वहां भी जर्मनी में क्रांति के लिए बनाया गया एक काल्पनिक चित्र था। तो मारियान और जर्मेनिया दोनों काल्पनिक चित्र थे जो कि अपने अपने देश में फ्रांस और जर्मनी के द्वारा बनाए गए थे क्रांति को प्रदर्शित करने के लिए। समझ रहे हैं आप, याद रखिए। लास्ट के दो पॉइंट, इनकी भी चर्चा हम लोग कर लेते हैं। कह रहा है जालवराइन, जालवराइन क्या था?
1834 में प्रसा की पहल पर। अब भैया आप बताएँगे कमेंट बॉक्स में, जो प्रसा था, प्रसा प्रसा किसके एकीकरण का महत्वपूर्ण राज्य था? अर्थात प्रसा की अध्यक्षता में किसका एकीकरण हुआ था, इटली का कि जर्मनी का? आप बताएँगे कमेंट बॉक्स में। और प्रसा का पीएम कौन था ये भी बताइएगा, ठीक है ना। धीरे धीरे आपको याद भी होता चलेगा साथ में। तो 1834 में प्रसा की पहल पर गठित किया गया एक शुल्क संघ था। शुल्क संघ, शुल्क क्या होता है? वही जो कर वसूला जाता है, टैक्स वसूला जाता है, तो उसी का एक संघ था। और ये किस लिए बनाया गया था, किसके द्वारा बनाया गया था? वहां के मध्यम वर्ग, व्यापारी और उद्योगपति वर्ग के द्वारा बनाया गया था, क्योंकि भैया सबसे ज्यादा दिक्कत उन्हीं को होती थी। उन लोगों ने कहा क्या कि हम लोग शुल्क अवरोध समाप्त करेंगे और बाजार की आजादी को शुरू करेंगे, अर्थात बाजार को आजाद कर दिया जाएगा, बाजार पर किसी की रोक टोक नहीं होनी चाहिए, शुल्क को समाप्त कर दिया जाए। जो इतने ज्यादा हर जगह शुल्क लगते रहते हैं, हम लोग सामान अपना कैसे ले जाएंगे, उनको समाप्त कर दिया जाए। तो इसके लिए इस जालवराइन नामक संघ की स्थापना करी गई थी। इसने इसको समाप्त कर दिया और बाजार को आजादी दी। और उस समय, उस समय वहां पर लगभग 30 से ज्यादा मुद्राएं चल रही थी, सबको खत्म करके केवल मुद्राओं की संख्या 2 कर दी गई। तो ये जालवराइन संघ की कथा थी, काम था, ठीक है ना, याद रखिएगा। लास्ट पॉइंट आज का है हमारा, और कहानी आज की यहीं पे खत्म करेंगे। फिर अगली क्लास से हम लोग भारत में राष्ट्रवाद का उदय की कल्पना को शुरू करेंगे। उसमें आपको काफी मजा आने वाला है। क्यों? क्योंकि वह हमारा है भैया, हम जानते हैं उसके बारे में, ठीक है। आगे देखिए, ये जैकोबिन क्लब था। जैकोबिन क्लब क्या था, ये कहां पे था? फ्रांस में था। बना कब था? फ्रांसीसी क्रांति की शुरुआत में। कब? सत्रह सौ नवासी में। कब तक अस्तित्व में रहा? सत्रह सौ चौरानवे तक अस्तित्व में रहा। ये जैकोबिन क्लब क्या था? राजनीतिक दलों के द्वारा या राजनीतिक लोगों के द्वारा, या मैं ऐसे कह दूं कि छात्रों और मध्यम शिक्षित वर्गों के द्वारा बनाया गया एक राजनीतिक समूह था। बनाया गया एक राजनीतिक समूह था जो अपने अपने नियम कानूनों की समीक्षा करता था। सत्रह सौ नवासी में बना और सत्रह सौ चौरानवे तक चला। क्रांतिकारी गतिविधियों में इसने भाग भी लिया था, ठीक है ना, याद रखिए। ये जैकोबिन क्लब है। कहां पर स्थापित हुआ? फ्रांस में स्थापित हुआ। सत्रह सौ नवासी से सत्रह सौ चौरानवे तक अस्तित्व में था। छात्रों और मध्यम शिक्षित वर्गों के द्वारा बनाया गया एक राजनीतिक समूह था, अर्थात अपने यहाँ की राजनीतिक सरगर्मियों में बढ़ चढ़ के भाग लेता था, क्रांति में बढ़ चढ़ के भाग लेता था।
सत्रह सौ चौरानवे तक इसका अस्तित्व था, सत्रह सौ चौरानवे में इसके अस्तित्व को समाप्त कर दिया गया, ठीक है ना। चलिए, तो आज की कहानी हमारी यहीं पे होती है समाप्त। तो इस तरह से हमने लगभग पांच क्लास में यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय को समाप्त कर दिया है। आप इन पांचों क्लासेज को अब तक नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा, इससे आपके सारे टॉपिक कवर हो जाएंगे। जो बहुविकल्पी सवाल होंगे उनको लास्ट में मैं एक साथ लेके आऊंगा, जिससे उन पर आपकी पकड़ मजबूत हो जाएगी। अभी आप विस्तृत उत्तरी सवालों पर ध्यान दीजिए, लघु उत्तरी सवालों पर ध्यान दीजिए। बहुविकल्पी सवाल तो हम लोग लास्ट में कर लेंगे तो भी हमें समझ में आ जाएगा। चलिए भैया, तो आज के लिए बस इतना ही। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में। क्लास बढ़िया लगी हो तो अपने मित्रों के साथ शेयर जरूर करिएगा और एक प्यारा सा कमेंट जरूर करके जाइएगा। धन्यवाद, गुड नाइट।